हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi पर। मेरा नाम है अंकुर बबेले और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं कक्षा नौवीं का अर्थशास्त्र। हम आज एक नई शुरुआत करने वाले हैं, एक नए चैप्टर को शुरू करने वाले हैं। नया भी है और आखिरी भी है। आपके class 9th का लास्ट चैप्टर है Economics का, तो अर्थशास्त्र का आखिरी चैप्टर भारत में खाद्य सुरक्षा। हम ये दो शब्द जरूर समझेंगे, खाद्य का मतलब क्या है और सुरक्षा का मतलब क्या है। जब आप ये दोनों शब्द समझ जाएंगे कि खाद्य क्या होती है, सुरक्षा क्या होती है, जब इन दोनों को आप जान जाएंगे तो चैप्टर का बहुत सारा महत्व आपको समझ में आ जाएगा। बाकी की बातें हम चैप्टर के अंदर आने वाले वीडियोस के अंदर कर ही लेते हैं कि हम क्या क्या है चीज, कैसी है, वो सारी बातें हम करते ही हैं। तो आज के वीडियो के अंदर हम आ, मतलब खाद्य सुरक्षा स्टार्ट कर रहे हैं, साथ ही साथ हम इसमें इसका अवलोकन मतलब चैप्टर का ओवरव्यू लेंगे और इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट शूट करेंगे, परिचय देखेंगे, जिसमें हम ये देखेंगे कि ये आ, जो चैप्टर है वो है कैसा और इसमें आगे आने वाले टॉपिक्स कौन कौन से हैं, कौन कौन से वीडियो हम इसमें कवर करने वाले हैं। हमारा पैटर्न तो आपको पता ही है कि हम पहले कॉन्सेप्ट वीडियो शूट करते हैं, फिर NCERT सॉल्यूशंस मतलब जो आपकी बुक के पीछे दिए गए हैं, उसके बाद फिर हम कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, एमसीक्यूज, ये सारी चीजें हम कवर करते हैं, आप जानते ही हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स अपनी मुफ्त शिक्षा के लिए जाना जाता है, मतलब आपको यहां पर किसी भी वीडियो का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता है, सभी चीजें आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलती हैं। Magnet Brains Hindi medium पर आपको कक्षा सातवीं से लेकर बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में कराया जा रहा है। ये जो सिलेबस कवर किया जा रहा है आपका, वो NCERT और दूसरे स्टेट बोर्ड के अनुसार करवाया जा रहा है। इसमें आपकी NCERT की बुक और साथ ही साथ दूसरे स्टेट की बुक्स को भी कवर किया जा रहा है। एक और जरूरी बात कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा बुक्स एंड ई बुक्स को प्रिपेयर किया गया है। ये बुक्स एंड ई बुक्स जो है वो अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, लिंक पर क्लिक करके फॉर्म भर दीजिएगा तो आप उसके पात्रता या उसके आप पात्र हो जाएंगे। बुक्स के बारे में जानकारी यह है कि बुक्स कंटेंट वाइज बहुत अच्छी बनाई गई है, साथ ही साथ इसके कई अलग अलग पार्ट बनाए गए हैं, जैसे एमसीक्यू वाला पार्ट अलग हो गया, थ्योरी वाला पार्ट अलग हो गया, ऐसे कई सारे भाग बनाए गए हैं ताकि आपको बुक पढ़ने में किसी प्रकार से बोरिंग ना हो, किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। एकदम हैंडी टाइप टाइप की बुक बनाई गई है जिसे आप आसानी से हाथ में ले भी सकते हैं और आसानी से दिमाग में बिठा भी सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और चलते हैं कि अवलोकन और परिचय, मतलब कि हम क्या देखेंगे इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर के अंदर दो बातें आई, एक नाम आया जिसको आप कहते हैं खाद्य सुरक्षा, तो एक शब्द आया जिसमें हम खाद्य के बारे में बात करेंगे। हमें पहले खाद्य को जानना होगा क्या है, खाद्य का मतलब क्या होता है, और फिर इसमें एक दूसरा शब्द आता है जिसको आप सुरक्षा कहते हैं। तो हमें ये दो शब्द जानने होंगे, सुरक्षा क्या है। सुरक्षा का मतलब आप सिक्योरिटी से भी समझते हैं, कह सकते हैं कि सिक्योरिटी है, वो बिल्कुल सही बात है। खाद्य का मतलब क्या होता है, तो खाद्य का मतलब फूड से होता है, मतलब खाने से होता है। फूड का मतलब क्या है, भोजन, हम भोजन कह सकते हैं, या भोजन के लिए आवश्यक चीजें है ना, या भोजन के लिए आवश्यक चीजें जैसे कि अनाज, दाल या अन्य खाद्य पदार्थ।
अब ये खाद्य सुरक्षा जो हम ये दो टॉपिक लेकर चल रहे हैं, दो नाम के मिलाकर हमने एक चीज बनाई है जिसको खाद्य सुरक्षा कहते हैं, एक नया मतलब निकलता है। ये सारी बातें हम इंसानों के लिए कर रहे हैं, है ना। ये किसके लिए हो रही है? हमारे आपके लिए बात हो रही है। किसके लिए हो रही है? हमारे आपके लिए हो रही है, किसी अन्य व्यक्ति के लिए बात नहीं हो रही है, आप ये मान के चलेंगे। खाद्य का मतलब चूंकि क्यों बात आई, क्योंकि हर एक व्यक्ति का एक पेट लगा लगा है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कोई बिना पेट वाला, पेट लगा है और उसमें भूख भी लगती है। कुछ लोग दाल रोटी से भूख मिटाते हैं, कुछ लोग पिज्जा से भूख मिटाते हैं, कुछ बर्गर से, कुछ चाइनीज से, कुछ को केवल रोटी नसीब हो पाती है और कुछ को दोनों टाइम की रोटी भी नसीब नहीं हो पाती है। तो सुरक्षा शब्द इसलिए लगाया गया है, कम से कम देश में जो रहने वाले लोग हैं उनको दो टाइम का भोजन तो मिल जाए, भले ही पिज्जा ना खिला पाए तो रोटी तो खिला पाए, चार चार रोटी तो उनको मिल जाए, उनकी पेट में जो अग्नि लगी है, पेट में जो भूख लगी है, मतलब जो भूख के मारे पेट में जलन हो रही है, वो सब शांत हो जाए। खाद्य सुरक्षा का मतलब क्या है? हर आदमी की भूख, मतलब हर आदमी तक खाना पहुंचाना, हर आदमी के हिसाब से खाना की व्यवस्था कर लेना। खाना क्या है कि सरकार रोटियां बनवा के रख लेगी? नहीं, सरकार गेहूं रख लेगी, दाल रख लेगी, चावल रख लेगी और दूसरी चीजें रख लेगी, इनको बंटवाएगी और इनको बंटवाने से क्या है, लोग अपने घर में खाना बना पाएंगे। तो ये खाद्य सामान और इनकी सुरक्षा के बारे में बात की जा रही है। तो ये फूड सेफ्टी के बारे में या फूड सिक्योरिटी के बारे में बात हो रही है कि हमें ये खाद्य सुरक्षा चाहिए है। मतलब आपके भोजन के लिए आवश्यक जो चीजें हैं, जो कृषि उत्पाद हैं, जिसमें हम अनाज, गेहूं या और दूसरी और चीजें, दालों में अलग अलग प्रकार की दालें और दूसरे अन्य खाद्य पदार्थ, इनको सुरक्षित रखें और हर व्यक्ति के पास तक उसको पहुंचाएं, हर व्यक्ति तक खाद्य पदार्थों तक, हर व्यक्ति की खाद्य पदार्थों तक पहुंच को सुलभ बनाएं, उसको आप खाद्य सुरक्षा कहेंगे। समझ में आई बात कि खाद्य सुरक्षा का मतलब क्या हो गया? तो ये आप जान गए होंगे कि इस नाम से कि हम क्या बात करने वाले हैं। अब हम अवलोकन मतलब कि इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। तो खाद्य सुरक्षा का अर्थ क्या हो गया? सभी लोगों के लिए सदैव भोजन की उपलब्धता, पहुंच और उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य। यही बात तो हमने समझी। खाद्य का मतलब मैंने समझाया, सुरक्षा का मतलब मैंने समझाया, हर व्यक्ति को दो टाइम का भोजन मिल जाए, यही बात तो मैंने बताई। यहां पर ये आपकी बुक भी ऐसा कह रही है। जब भी अनाज के उत्पादन या उसके वितरण की समस्या आती है, अब जो खाद्य है वो खास तौर पर क्या है कि अनाज के फॉर्म में या कृषि उत्पाद के रूप में किया गया है। अभी मैं बताऊंगा कि नॉन वेज क्यों नहीं किया गया है, क्या समस्या भारत में, उसकी भी बात करेंगे कि मांसाहार की तरफ सरकार क्यों नहीं गई, शाकाहार की तरफ क्यों गई, उस पर भी हम बात करेंगे। जब भी अनाज के उत्पादन या उसके वितरण की समस्या आती है तो सहज ही निर्धन परिवार इससे अधिक प्रभावित होते हैं। पहले ये वाला पॉइंट समझ लेते हैं कि उत्पादन और वितरण की समस्या से निर्धन परिवार कैसे प्रभावित होते हैं। तो अब जो खाद्य है, है ना, जो खाद्य है जिसको खाने के योग्य बनाया गया है, इस खाद्य का उपयोग आप कैसे करेंगे? तो ये खाद्य आपको कहीं से लाना पड़ेगा। ये दो प्रकार का हो सकता है, एक तो शाकाहार हो सकता है और दूसरा मांसाहार हो सकता है। और कुछ लोग दोनों मिलाकर खा लेते हैं, शाकाहार मांसाहार दोनों चल जाता है। होता है ऐसा कि नहीं होता? होता होगा ऐसा तो, कोई ऐसे होंगे ना लोग जो दोनों कर लेते हैं ना, शाकाहार मांसाहार वाली बात होगी। शाकाहार का मतलब क्या हो गया कि हम खास तौर पर कृषि उत्पाद और दुग्ध उत्पाद पर निर्भर रहते हैं। और मांसाहार का मतलब क्या हो गया कि ये सारी चीजें तो है ही है, साथ में क्या आ गया, मांस मछली भी साथ में आ जाती है, तो उसको क्या कह देंगे, वो आपकी क्या हो जाएगी, उसको कहा जाएगा मांसाहार। अब चूंकि हम खाद्य पर जब भी बात करते हैं कि हमें खाद्य की बात करनी है तो इसके उत्पादन और वितरण को लेकर बात की गई है कि इसका उत्पादन और एक शब्द आया है वितरण, है ना। उत्पादन का मतलब क्या है कि इसको बनाना, इसको पैदा करना, तो इसको पैदा करने की बात की जा रही है कि इसको क्या करें, पैदा करना, और वितरण का मतलब बांटना, सबको बांट देना, ये बात की जा रही है यहां पर, ठीक। तो अब क्या आप जो मांसाहार है मांस उत्पादित कर सकते हैं? नहीं, आपको जानवर पालने पड़ेंगे, फिर उनको मारकर आपको मांस निकालना पड़ेगा। उस पर हम बाद में बात करेंगे क्या समस्या है ना। खाद्य पदार्थों में दोनों प्रकार की चीजें आती हैं, ये आप मान के चलिए। अब हम चूंकि बात कर रहे हैं किस पर, खास तौर से बात होगी हमारी शाकाहार के ऊपर कि हम सिर्फ वेजिटेरियन को लेकर बात करेंगे, शाकाहारी को लेकर बात करेंगे। तो उत्पादन की जो बात की जा रही है, उत्पादन का मतलब क्या हो गया, तो इसमें कृषि उत्पाद आ गए, है ना। तो कृषि उत्पाद आ गए तो इनको क्या करेंगे, खेत में पैदा करेंगे, और जब ये खेत में पैदा होंगे फिर इनका वितरण करना पड़ेगा कहां तक, हर घर घर तक, व्यक्ति व्यक्ति तक, ताकि हर एक व्यक्ति के पेट में भोजन पहुंचने की व्यवस्था हो सके, उससे घर तक गेहूं दाल चावल पहुंच सके, तो वो खाना बनाकर खा सके। अब बात कही गई है, क्या बात कही गई इस पॉइंट में, तो ये पॉइंट में बात कह रहे हैं कि अनाज के उत्पादन और वितरण की जब भी समस्या आती है तो सबसे ज्यादा प्रभावित परिवार कौन से होते हैं, निर्धन परिवार होते हैं, जिनके पास कुछ होता नहीं है, जो बहुत गरीब होते हैं। मतलब उत्पादन क्या, खेत में पैदा कुछ नहीं हुआ, उत्पादन घट गया तो गरीब परेशान हो जाएगा, उसका सही तरीके से वितरण नहीं हो पाया तो गरीब परेशान हो जाएगा। तो उत्पादन और वितरण में परेशानी किसको आती है, गरीब को आती है। अब आप जैसे ही हम चैप्टर में आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सरकार अनाज वगैरह को रखवाती है। अब इसको अनाज वगैरह को रखवाने के पीछे कारण क्या है, तो हम देखें यहां पर कि इसके पीछे एक कारण यह आता है कि जो शाकाहारी चीजें हैं या कृषि उत्पाद, हम सिर्फ क्या कहना है उसको, कृषि उत्पाद जो है उनको रख पाना थोड़ा सा आसान होता है। मान लीजिए मान लीजिए कि आपके भोजन के लिए आपको रोटी और दाल लगती है, है ना, रोटी और दाल लगती है। ये कैसे बनती है, तो आप कहेंगे कि सर दाल को तो हम क्या करते हैं, कुकर में लगा दी, दाल एक फसल है और बस हमने तैयार कर लिया। रोटी कैसे बनेगी, बोले सर हम आटा ले आएंगे। आटा कैसे बनेगा, तो बोले सर गेहूं को पिसवा दिया हमने तो आटा बन गया। बोले उसमें आपको सर इतना नहीं पता गेहूं आटा कैसे बनता है, हमको पता है, हम आपसे पूछ रहे हैं बस, है ना। तो क्या हो गई, रोटा भी कहते हैं कई सारी जगह, गलत मत मानना है ना, रोटी रोटा रोटला सब अलग अलग भाषाएं, जैसे बड़े हो गए ना आप तो आपको सब धीरे धीरे आती जाएंगी बातें। तो रोटी और दाल तैयार कर ली। अब आप बताओ कि जो गेहूं है और ये जो दाल या चावल आई है यहां से, इसको बोरियों में भर के रख देना आसान है क्या? जब आप गेहूं को बोरी में भर के रखते हैं तो उसको भी दाना खिलाना पड़ता है कि बोले नहीं गेहूं जिंदा बना रहे। मान लीजिए मांसाहार की अगर हम बात करते हैं कि आपको किसी को मुर्गा कहीं पर किसी को मुर्गा खाना है या कहीं पर बोला गया मुर्गा रखा जाए, और आज भी भारत में कई सारे इलाके ऐसे हैं या कई सारे घर ऐसे हैं जो फ्रिज व्रिज का कॉन्सेप्ट नहीं रखते, फ्रिज नहीं होता उनके पास। तो अगर ये जिंदा रखेंगे, है ना, अगर इसको जिंदा रखते हैं, ये घूमता फिरता है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, दाना खिलाना पड़ेगा। मतलब पहले खाने को खिलाओ फिर उस खाने को खाओ। समझ रहे हैं ना बात, कि पहले आपको जो खाना है पहले उसको दाना खिलाते रहो, अगर मार दिया तो एक दो दिन में नहीं खाया तो खराब हो जाएगा। और अगर आप इसको एज अ चिकन के फॉर्म में या जो नॉनवेज के फॉर्म में रखना चाहते हैं तो उसके लिए फ्रिज, डीप फ्रीजर बहुत चाहिए, वो है नहीं। तो इसको मेंटेन करने की व्यवस्था थोड़ा सा महंगी है और सब जगह आसानी से हो नहीं सकता। गेहूं सबके घर में कोने में बोरियां पड़ी मिलेंगी, चावल की बोरी आ गई, दाल आ गई, रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, अपन बीच बीच में धूप दिखा दी कि कीड़े ना पड़े, बस। तो आसान क्या हो जाता है, आसान ये वाली बात ज्यादा आसान हो जाती है इस कारण से, है ना। तो इस कारण से आप कृषि उत्पादों के ऊपर जाते हैं। समझ में आई बात कि इस कारण से हम क्या होता है, कृषि उत्पादों के ऊपर जाते हैं। क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं, क्या है तो आगे बात करते हैं। अगला पॉइंट आता है खाद्य सुरक्षा, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, शासकीय सतर्कता और खाद्य सुरक्षा के खतरे की स्थिति में सरकार द्वारा की गई कार्यवाही पर निर्भर करती है। मतलब क्या है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली, अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में कि सबको कैसे मिल पाता है, जिसको पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कहते हैं। शासकीय सतर्कता, गवर्नमेंट कितनी अलर्ट रहती है, और खाद्य सुरक्षा के खतरे, मतलब कि ऐसा कोई इलाका हो सकता है कि जिसको खाने की समस्या आ जाए, तो उनके खतरे की स्थिति में सरकार के द्वारा की गई कार्यवाही पर निर्भर करती है कि भाई क्या सुरक्षा रखनी चाहिए, लोगों को भोजन कैसे पहुंचाना चाहिए। अब बात करेंगे इस चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, हमारे टॉपिक क्या-क्या होने वाले हैं। पहला है खाद्य सुरक्षा क्या है, व्हाट इज फूड सिक्योरिटी के बारे में बात करेंगे। खाद्य सुरक्षा क्यों, वाई फूड सिक्योरिटी, खाद्य असुरक्षित कौन, आ, मतलब खाद्य असुरक्षित कौन है, ऐसे कौन से लोग हैं जिन जिन्हें खाद्य असुरक्षित माना गया, who are food insecure. Bharat Me Khadya Suraksha है ना, तो भारत के अंदर हमें खाद्य सुरक्षा की बात करनी है। फिर दो शब्दावलियां आएंगी जिसमें एक हमें पढ़ना है बफर स्टॉक क्या है, है ना, what is the buffer stock, आपको समझाऊंगा मैं क्या है। और एक चीज आएगी जिसको कहेंगे सार्वजनिक वितरण प्रणाली, है ना, what is the public distribution system, इसके बारे में भी अपन बात करेंगे कि ये क्या कहलाता है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की वर्तमान स्थिति, current status of public distribution system क्या है, तो उस पर हमें बात करनी है। सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका क्या है ना, role of the cooperatives and food securities. तो जो सहकारी समितियां हैं अभी आपको बताएंगे, जो गांव में खरीदती हैं गेहूं बेचती हैं, आपने देखा होगा कई बार किसान ट्रैक्टर लेकर जाते हैं, तो उन पर बात करेंगे। और लास्ट टॉपिक होगा अपना सारांश, मतलब समरी, चैप्टर को समअप करेंगे अपन, देखेंगे क्या क्या इसमें बताया गया है। तो ये टॉपिक हमको यहाँ पर पढ़ने हैं। आप जानते हैं कि Magnet Brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ मुफ्त शिक्षा के लिए भी जाना जाता है। मतलब आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है और क्वालिटी से किसी प्रकार का कोई कंप्रोमाइज यहां पर किया ही नहीं जाता है।
सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलते हैं। किस किस चीज के आपको वीडियो मिलते हैं, कौन कौन सा कोर्स हम कवर करते हैं, तो हम करते हैं स्कूल एजुकेशन का, इसके अलावा एनटीएससी, ओलंपियाड, फिर आप देखेंगे कॉम्पिटेटिव के बहुत सारे कोर्स, तो ये बिल्कुल निःशुल्क में आपको यहाँ पर कवर कराए जा रहे हैं। ये वीडियो आप कहाँ प्राप्त करेंगे, तो हमारे यूट्यूब चैनल, जो भी हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, अलग अलग चैनल हैं, जैसे Magnet Brains, Magnet Brains Hindi medium, Magnet Brains banking, Magnet Brains IIT JEE, ये सारे आप कहाँ कवर करेंगे, यूट्यूब पर मिल जाएंगे। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट जिसे आप सर्च कर सकते हैं, गूगल पर डालेंगे या सर्च बार में टाइप करेंगे www.magnetbrains.com, वहां जाकर भी सारे कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। इस तरीके से आपको पैटर्न वाइज चीजें वहां पर मिल जाएंगी। ऐसी ही व्यवस्था आपके लिए एप्लीकेशन में की गई है, आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल वैसा ही यहां पर मिलेगा। इन तीनों जगह पर आपको कहीं पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है। इसके अलावा हमने कुछ बुक्स एंड ई बुक्स तैयार की हैं, उन्हें प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, लिंक पर क्लिक करके फॉर्म भरिएगा, आप बुक के लिए पात्र हो जाएंगे। बुक को कंटेंट वाइज, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा बनाया गया है, उससे कई छोटे छोटे पार्ट किए गए ताकि बुक आपको बहुत अच्छी लगे, आपका आपका नॉलेज बहुत बढ़ाए, आपको पढ़ने में मन बहुत लगाए। आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। आप ये वीडियो देख रहे हैं मैग्नेट ब्रेन्स के Hindi channel Magnet Brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, बताइए कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं। साथ ही साथ आपके कोई डाउट है तो उनको भी आप वहां पर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।